देखे ग्रामी न्यूस यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मिलकर उननत खेती प्रोसेसिंग और मार्कीटिंग की तकनीक सीखेंगे मदप्रदेश में दिवाज जिले के देहरियास साहू गाउं में एक किसान ने जहर खाकर आत्मात्या कर ली में तकी बहचान 25 साल के किसान राजेश उर्फ पपू पाटिदार के रूप में हुई है बताया जा रहा है कि किसान कर्स कले दबा हुआ था और उसने प्याज की फसल बोई थी लेकिन दाम गिरने की करण लाकत भी नहीं निकल पा रही थी जिसके करण वो कई दिनों से परिशान चल रहा था और उसने जहर खाकर आत्मत्या गर ली बारती किसान यूनियन की 8 से 10 जनवरी को इलाबाद में होने वाली किसान महा पंचायत में शामिल होने के लिए शेत्र किसान बुदवार को प्रियागराज के लिए रवाना हो चुके हैं भारती किसान यूनियन के प्रदेश संगिठन मंत्री प्रभू सिंग नस्वारिया वा महेंदर सिंग भगोर ने सभी किसानों से समय पर रेल स्टेशन पर पहुसने की अपील की है कर्दमाफी के बार चतिजगर सरकार किसानों को जल्द ही एक और तौपा दे सकती है मुख्य मंत्री पुपेश बगेल ने कहा कि राज्ये के किसान लगातार गर्वी में फ़स्लों की सिचाई के लिए पानी की मांग करते रहे हैं जिसके चलते जल्दी स्मूदे पर चड़्चा करने का नेड़न लिया जाएगा उत्यप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी अधितनात की संकल्प हर खेत को मिले समय से पानी को धरातल सर उतारने के लिए सिचाई एवं सिचाई यांतरिक मंत्री धरंपाल सिंग ने सिचाई वभाग में कई महत्वकांशी योजनाओं को अमली जामा बहनाया है इसी क्रम में किसानों की समस्याओं को तुरंथ हल करने के लिए निशुल का हेल्प लाइन को भी जारी कर दिया गया है सिचाई सम्बंदी समस्याओं के समूचित निराकरण के लिए सिचाई एवंजल संसादर निव भाग में किसान बुलिटिन की आज की बड़ी खबरों में बस इतना ही अल्ला और शोरगुल वाली खबरों से दूर रहने के लिए आप देखते रहें ग्रामी न्यूज नमस्कार